BPSC सिक्षक न्युक्ती में लैंड फॉर्ट जॉब जैसा घोटाला जितन राव मांजी का निती सरकार पर गंभीर आरूप हम सुप्रीमों जितन राव मांजी ने आरोप लगाया है कि निती सरकार द्वारा हाल ही में की गई BPSC सिक्षक बहाली में रेलवे के लैंड फॉर्ट जॉब की तरज पर पैसे लेकर नौक्रियां दी गई है बिहार में एक लाग सतर हजार पदो पर हुई BPSC सिक्षक बहाली में धांदली के आरोप लगे है पूर्व मुख्यमंत्री जितन राव मांजी ने निती सरकार पर BPSC सिक्षक बहाली में रेलवे के लैंड फॉर्ट जॉब की तरह घोटाले का आरोप लगाया है उन्होंने इस मामले की उच्च स्तरिय जाच की मांग भी की है हिंदुस्तान आवा मोर्चाहाम सुप्रीमो मांजी ने कहा कि सिक्षक नियुक्ती में आरक्षन की अंदेखी कर मनी फॉर जॉब स्कीम के तहत अभियर्थियों को सरकारी नौक्रियां बाटी गई है पूर्व सीएम जितन राव मांजी ने मंगलवार को ट्वीट कर निती सरकार की बीपीएस्सी सिक्षक बहाली में घोटाले के आरोप लगाए है उन्होंने कहा कि बीपीएस्सी सिक्षक नियुक्ती मामले की उच्च स्तरिय जाच की आवशक्ता है आरक्षन की अंदेखी कर यह नियुक्ती रेलवे के लैंड फॉर जॉब के तरच पड़ मनी फॉर जॉब स्कीम के तहट की गई है पैसे दो सरकारी नौक्री लोग घोटाले की उच्च स्तरिय जाच होनी चाहिए बिहार सरकार ने युवाओं का बेरा गर्ग कर दिया है एक तरफ नितीज देजस्वी की सरकार अब तक की सबसे बरी सिक्षक बहाली को लेकर वहावाही लूटने में लगी है तो दूसरी तरफ विपक्ष ने घोटाले का आरोप लगा कर बिहार का सियासी पारा गर्म कर दिया है मतादे के कथित लैंड फोर्ट जॉब घोटाले में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव डिप्टी सीयम तेजस्वी यादव और पूर्व सीयम रावडी देवी समेत अन्य आरोपी है CBI इसकी जाच कर रही है और आरोप है कि लालू यादव की रेल मंत्री रहते हुए रेलवे में जमीन के बदले नौकरियां बाटी गई थी बिहार लोग सेवा आयोग BPSC ने सिक्षकों के करीब 1,70,000 पदों पर भरती की है भरती परिक्षा का रिजल्ट आ चुका है और इस परिक्षा में केवल 1,22,000 अभियर्थी ही सफल हुए है बच हुए पदों को आगामी भरती में जोड़ा जाएगा चैनित अभियर्थियों की काउंसिलिंग प्रक्रिया जारी है अगले महिने उन्हें जोइनिंग दे दी जाएगी मुख्य मंत्री नितीश कुमार 2 नवंबर को पटना के गांधी मैदान में नव नियुक्ती सिक्षकों को नियुक्ती पत्र बाटेंगे बिहार सरकार ने इस आयोजन की तयारी भी शुरू करती है ब्योरो रिपोर्ट देश्वा न्यूज